धन्दन सत्गुरू तेरा ही असरा नमस्कार दोस्तों स्वागता है आपके अपने यूट्यूब चैनल सुपर पावर MSG में मैं आपका दोस्त मंदीप सिंगिनिशा घजुआ तो आप सब को बताना चाएंगे जैसे कि डेरास्चा सोदा मानोत अबलाई के 133 कारिया करता है और जिसमें कि बेटी बचाओ कारिया भी बहुत एहम है तो आपको बताना चाएंगे जब से डेरास्चा सोदा इस थापना हुई है उनीश और तालिशी लेकर और अब तक पुझ्य जोवी गुरु जी आई है उन्होंने सभी ने बेटी बचाओ के लिए परियास किया है तो आपको बताना चाएंगे कि जैसा कि पुझ्य जूर पिता संद्गुर मितराम रहीम सिंग जी इन्सा ने बेटी बचाओ का जो भी करने के लिए तो एले स्वदा बहुत पहले से परियाशрах ऑर परियास कर रहा है और आपको पता भी होगा कि छैसा क्रोड़ जो यह उसा परन भी ले चुके है कि वो कभी भी कन्याबुरनत्या जैसा महापाप ना करेंगे और ना किसी को करने देंगे तो दोस्तों डेराफ्टा सोदा जो मानोत अबलाई के काजिया करता है उनमें लड़कियों के लिए बहुत विशेश काजिया करता है और आप सब को ही पता है कि जैसा कि आप सब को पता है जो लड़कियां कन्याबुरनत्या में मार रही जानी थी लेकिन डेराफ्टा सोदा में उनके लिए साही बेटियां बसेरा बनाया हुआ है जहांपर गी जो लड़किया कुड़े करकट में फैंक दी जाती थी या जिनको कोख में ही मर जान था लेकिन डेराफ सा सोधा ने उन बेटियों को भी अपनाया हुआ है और उनकी परवरिश भी कर रहे है अच्छे मौल में तो आपको बताना चाहेंगे कि ऐसी साही बेटिया बसेरा बनाया गया जो उनको खुद पुजय जूर पिता जी ने अपनी बेटियों का दर्जा दिया हुआ है और जो करोड़ों की साथ जंगत है वो भी अपनी बहें बेटिया मानती है उनको जैसे कि आप सो को पता है जिस लड़की की जिन्दगी ऐसे गुजर रही हो जिस को कि कोटे पर दंदा करना पड़ता है ऐसी लड़कियों को पुजय जूर पिता जी की पावन पर ऐणा पर देरास्ठा सोदा के अनुवाई अपनी बहन बनागर देररास्ठा सोदा में लेकर आये और पुजय जूर पिता जी ने उनके लिए कर दिखाया क्योंकि उनका एक सपना था कि वो भी किसी की धर्म बतनी बनेगी किसी गर में जाएंगी लेकिन एक कोठे पर जो रहने वाली वेश्या है वो किसी कोठे की रोनक थी लेकिन पुझय जूर पिता जी ने जब से उनको अपनाया उनका इलाज करवाय और उनकी साधी भी करवाई गई तो वो उस लड़की के लिए इससे बढ़ा और क्या होगा कि पुझय जूर पिता जी ने उन्हें एक कोठे की रोनक से उठाकर सिद्धा किसी गर की लक्षमी बना दिया और जिनकों की खुद खुदा जो पुझय जूर पिता जी जिनकों क करोड़ों लोग अपना खुदा मानते हैं उसकी बेटी का दर्जा मिला इससे ज्यादा और क्या होगा तो आपको बताना चाते हैं कि डेरेस्टर सोदा ने तो बहुत पहले से ही बेटी बचाओ अभियान को शुरू किया हुआ है लेकिन सरकार ने भी अपना लिया अब तो इनकियों के चेहरे पर तेजब भैंक देते हैं और उनका उनकी दुबारा वैसी सकिन लगाने के लिए सकिन बैंक बना गया जो कि डेरेस्टर सोदा में और आप सब को भी पता है और वह है दिया है जो कि अपने साथ लेकर चलते हो चाहिए फिल्म की बात हो या कोई भी मानने होता बलाई का कारिया हो तो बैने निपरीत इंसा भी साथ में रहती है तो यह लड़कियों के लिए बहुत गरव की बात है कि लड़कियां आज इतना कुछ कर रही है और वो भी डेरेस सवदा में सिक्षन सुस्तान है साथ तनाम जी गरल कोलेज और सखूल वहां की लड़कियां गोल्ड मैडल भी लेकर आती है और पटाई में भी अवल रहती है जैसा कि आप सबको पता ही है न्यूजपेपरों में भी और टीवी में भी देखते होगे तो दोस्तों आपको प कि वहां लड़की लड़के को लड़के के साथ साधी करके अपने गर लेकर आएगी और लड़की से भी कुल चलेगा आगे तो दोस्तों ऐसी मुहिम शुरू की है जिसमें की समाज के अंदर अच्छा संदेश जाता है तो कुल का करावन मुहिम है उससे यह होता है कि जो ल कि अगर दो बेटे या तीन बेटे होते हैं तो पुझे पिता जी की मुहिम के अनुसार वो एक लड़का उस लड़की के साथ उसी के गर रहता है और लड़की से ही उस कुल का आगे नाम चलता है और लड़की से ही कुल चलता है तो दोस्तों ऐसी ऐसी मुहिम शुरू की है डेरास्ता सोदा ने कि जिनको दुनिया भी सारा ना करती है कि हाँ वास्तों में डेरास्ता सोदा ऐसे कारिया कर रहा है और आप सब को बताना चाहेंगे कि डेरास्ता सोदा जो मानोदा बलाई के कारिया करता है वो बे मिशाल है दुनिया में आज तक ऐसी कोई संस्था नहीं जो डेराफ्ता सोदा जीतने मानोता बलाई के और इंसानियत के कारिया करती हो तो दोस्तों आप सबसे निवेदन हैं किर्प्या करके इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा लाइक और शेयर जरूर करें जी धन्दन सत्गुरू ते जो की वीडियो खटम होने के बाद जो क्लिक अ